मौर्य काल। मौर्य वंश का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य था। चंद्रगुप्त ने मगध के नंदवंशी शासक घनानंद को पराजित कर मगध पर अधिकार कर लिया। घनानंद के विरुद्ध चंद्रगुप्त को प्रवर्तक प्रवर्तक नामक राजा ने सहायता की थी। 305 ईस्वी पूर्व में सिंधु नदी के किनारे ग्रीक क्षत्रप सेल्यूकस निकेटर और चंद्रगुप्त के बीच युद्ध हुआ। युद्ध के बाद हुई संधि के अनुसार सेल्यूकस ने अपनी पुत्री हेलेना का विवाह चंद्रगुप्त से कर दिया। सेल्यूकस ने चंद्रगुप्त को एरिया, अराकोशिया, परिमय मिसदई तथा जर्डोसिया को सौंप दिया। चंद्रगुप्त ने सेल्यूकस को 500 हाथी प्रदान दान में दिए थे। रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख से चंद्रगुप्त ने पश्चिमी भारत की विजय का पता चलता है, जहां उसने पुष्यगुप्त को गवर्नर नियुक्त किया, जिसने सुदर्शन झील का निर्माण कराया। चंद्रगुप्त ने चंद्रगुप्त अपने शासनकाल के अंतिम समय में जैन साधु भद्रबाहु के साथ श्रवणबेलगोला चले गए, जहां चंद्रगिरी पर्वत पर तपस्या करके संलेखना पद्धति से अपना जीवन लीला समाप्त कर दी। स्ट्रेबो, एरियन तथा जस्टिन ने चंद्रगुप्त को सेंड्रोकोटस एथियानस तथा प्लूटार्क ने एंड्रोकोटस कहा है। सर्वप्रथम सर विलियम जोन्स ने इन नामों का समीकरण चंद्रगुप्त मौर्य के साथ किया। यूनानी लेखकों ने बिंदुसार को अमित्र चेटस या अमित्रघात कहा है, जिसका अर्थ है शत्रुओं का नाश करने वाला। इसका अन्य नाम सिंहसेन एवं भद्रसार भी था। सीरिया के शासक एंटियोकस प्रथम ने अपने दूत डायमेकस को तथा मिस्र के शासक टोलेमी द्वितीय ने डायनेसिस को बिंदुसार के दरबार में भेजा था। बिंदुसार ने सीरिया के शासक से शराब, मीठा अंजीर एवं दार्शनिक की मांग की थी। दार्शनिक उन्होंने नहीं भेजा। अशोक को उसके अभिलेखों में सामान्यतः देवनाम प्रिय कहकर संबोधित किया गया है। बब्रू अभिलेख में उसे प्रियदर्शी जबकि मास्की में बुद्ध शाक्य कहा गया है। प्रयाग स्तंभ लेख में अशोक की पत्नी करुवाकी तथा पुत्र तीवर का उल्लेख मिलता है। अशोक ने अपने राज्याभिषेक के नौवें वर्ष यानी दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में कलिंग विजय की थी, जिसका उल्लेख उसके तेरहवें शिलालेख में मिलता है। रजत रंगणी के अनुसार अशोक ने कश्मीर में श्रीनगर तथा नेपाल में देवपत्तन नामक नगर बसाया। दूसरे शिलालेख से पता चलता है कि चोल, चेर, पांड्य तथा सतीय पुत्र उसकी राज्य की सीमा से बाहर थे। अशोक ने अपने बड़े भाई सुमन के पुत्र निर्ग्रोध के व्यक्तित्व से प्रभावित होकर बौद्ध धर्म अपना लिया। अन्य मत के अनुसार ऐसा उसने मोगलीपुत्र तिस्स के प्रभाव में किया था।
अशोक ने अशोक ने शासन के दसवें वर्ष बोध गया, बारहवें वर्ष निगाली सागर तथा बीसवें वर्ष लुम्बिनी की यात्रा की। लुम्बिनी में धार्मिक कर बलि को माफ़ कर दिया तथा भूमि कर घटाकर एक बटे आठ कर दिया। अशोक के धम्म की परिभाषा राहुलोवाद सूत्र से ली गई है। अशोक के अभिलेख ब्राह्मी, खरोष्ठी, अरमाइक एवं यूनानी से में प्राप्त होते हैं। अशोक का शाहबाजगढ़ी एवं मनसेहरा मनसेहरा अभिलेख खरोष्ठी लिपि में तथा तक्षशिला एवं लगमान काबुल अभिलेख अरमाइक लिपि में है। सर ए कुना कंधार अभिलेख अरमाइक एवं यूनानी भाषा में है। प्रथम अतिरिक्त शिलालेख धौली में अशोक सभी मनुष्यों को अपनी संतान बताता है। इलाहाबाद स्तंभ अभिलेख पर समुद्रगुप्त और जहांगीर के अभिलेख मिलते हैं। सांची, कौशाम्बी और सारनाथ लघु स्तंभ लेख में संघ में फूट डालने के विरुद्ध आदेश मिलते हैं। आदेश मिलते हैं। अशोक ने बारबर की पहाड़ियों में आजीवक सन्यासियों के लिए सुदामा गुफा, कर्ण चौपड़ एवं विश्व झोपड़ी का निर्माण करवाया। अर्थशास्त्र में सबसे उच्च अधिकारियों को तीर्थ कहा गया है, जिनकी संख्या अठारह थी। इसके अतिरिक्त छब्बीस अध्यक्षों की भी चर्चा मिलती है। मौर्य काल में दीवानी न्यायालय धर्मस्थी तथा फौजदारी न्यायालय कंटक शोधन कहलाता है। गुप्तचरों को गूढ़ पुरुष तथा इसके प्रमुख अधिकारी को सर्प महामात्य कहा गया है। अर्थशास्त्र में दो प्रकार के गुप्तचरों, संस्था एवं संचरा का वर्णन है। कृषि योग्य भूमि पर उपज का एक चौथाई या एक छठा भाग भू राजस्व या लगान के रूप में वसूल किया जाता था। राजकीय भूमि सीता कहलाती थी तथा इस पर उत्पादन कर, कार्य करने के सीता सीताध्यक्ष नामक अधिकारी को नियुक्त किया जाता था। बिना वर्षा की खेती वाली भूमि को अदैव मात्रक कहा जाता था। वर्षा को मापने के लिए अर्री नामक उपकरण का प्रयोग किया जाता था। इस काल में ताम्र ताम्रलिपि पूर्वी तट का महत्वपूर्ण बंदरगाह था। पश्चिमी तट पर भड़ौच तथा सोपारा प्रमुख बंदरगाह थे। मेगस्थनीज के अनुसार भारतीय समाज सात जातियों में विभाजित था। दार्शनिक, किसान, शिकारी, पशुपालक, शिल्पी एवं कारीगर, योद्धा, निरीक्षक एवं गुप्तचर तथा अमात्य एवं सभासद। कौटिल्य ने नौ प्रकार के दासों की चर्चा की है, जबकि मेगस्थनीज के अनुसार भारत में दास प्रथा प्रचलित नहीं थी। स्वतंत्र रूप से वैश्यावृत्ति करने वाली स्त्रियाँ रूपाजीवा कहलाती थी, जिनसे राज्य की आय होती थी।
मेगस्थनीज ने धार्मिक व्यवस्था में डायनोसिस एवं हेराक्लीज की चर्चा की है, जिसकी पहचान क्रमशः शिव और कृष्ण से की गई है। भब्रू शिलालेख में अशोक ने अपने को बुद्ध शाक्य तथा गौतम बुद्ध को भगवान कहकर संबोधित करता है। दशरथ ने लोमस ऋषि की गुफा तथा गोपिका गुफा का निर्माण करवाया। Thank you.